नवस्कार फरीदबाद मैं सौरभ भारत वाज और एक बार फिर आप सभी के साथ लाइव हैं और चर्चा वही जिस पर आज हमने लोग ने लिंक शेयर पिया है आपके साथ हर्याना राज्य फार्मेसी काउंसिल लगातार चात्र वहां जाते हैं अपने रेजिस्ट्रेशन के लिए और उन्हें तमाम तरह की समस्याओं का सामने करना पड़ता है आठ आठ नो नो महिने हो जाते हैं डिग्री लिए लेकिन उनका रेजिस्ट्रेशन नहीं हो पाता है औ और कैसी समस्याओं का सामना पूरे प्रदेश के चार्टर कर रहे हैं, उस पर भी हम चर्चा करेंगे, हमारे साथ गुरुग्राम से जुड़े हैं, वरिष्ट पत्रका हैं, सुभाज चौदरी जी. नमस्कार. चौदरी साथ नमस्कार, स्वागत है हमारे स्कारिक्र में, और आज हम लोग हर्याना राज्या फार्मेसी काउंसिल के विशे में चर्चा करने के लिए आपके साथ लाइन हैं, और निश्चत रूप से आपकी जो रिसर्च है, इस पूरे प्रकरण में, शात्रों को कैसे परि है, उनका जो रोजगार है, उसके वंचित किया जा रहा है, जी, चौई साथ, क्या लग रहा है आपको, देखे, फार्मेसी सब्जेक्ट ऐसा है, जो आपने आप में सिल्फ एक्स्प्लेनेक्टरी है, कि ये स्वर रोजगार पैदा करने वाला विशे है, और इसको लेकर ग सरकार बहुत समिधन सील है, और बहुत इस दिशा में कई ऐसे, कुछ स्टेप्स ऐसे उठाए गए हैं, कुछ प्राद्धानों को बदला गया है, खासकर जो फार्मेसी कांसिल ऑफ इंडिया है, उसके प्रोविजन्स में भी कापी बदलाव किये उसे बहुत सक्री किया गय से जो टेलेंटेड बच्चे हैं, उसको जो की मेडिकल में नहीं जा पाते हैं, खासकर नीट कंपीट करने के बाब जूत्कों की सीट्स की कम ही है, तो फिर उस तरह के बच्चे कहा जाएं, उसकी तेजस्विता का उसके इंडियांस का उप्योग आखिर कैसे किया जा सकता ह है, फार्मेसी की दिश्टी से मेडिकल के छेतर में, तो उस दिसास से सवी कॉलेजेज ने फार्मेसी जो सब्जेक्ट है, चाहे हो डिप्लोमा इन फार्मेसी है, या फिर भी फार्मेसी है, या मास्टर इन फार्मेसी है, उसको सुरू किया, बहुत सारे लोगों ने फार्म बातों में बहुत सारी बातें सुनने को मिलती हैं हकिकत वैसा है नहीं जैसा कि आप लंबे समय से पत्रकारिता में आप भी इस बात को अच्छी तरह जानते हैं आपका कारिषित हरयाना लंबे समय से रहा है तो हर्याना में की सीट्स बहुत कम है अपएक साक्री दूसरे राजियों की तो राजी भी छोटा है लेकिन जो एस्टुडेंट्स हैं उसकी संख्या बहुत ज्यादा है नीट आज के तारिक में हरियान में बहुत सारे बच्चे अच्छे हैं जो आगे बरकर करते हैं लेकिन चौदरी साब मैं थोड़ा सा इसलिए रोकूंगा आपको बीच में थोड़ा सा कुछ स्टूडेंट्स हमारे साथ जोड़े हैं जिनको एक्शल परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है हम उन्हें भी अपने साथ जोड़ रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं कि वो लोग हमारे साथ जुड़ें और उनसे हम बात्चीप कर पाएं जी पूझा जी हलो पूझा जी सुनपा रहे हमें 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 जी लाइसेंस को ले करके प्रॉब्लम आ रही है सर हरयाना पीचिया से हमें आट मिने हो चुके हैं अभी तक हां जी सर जी कहां से कहां से आपने मिने कहां से पढ़ी है सर लिंग्याज उनिवस्टी से लिंग्याज उनिवस्टी से फेर्मसी पढ़ी है और हमारे साथ और भी कई सारे स्टूडेंट्स जुड़े हैं नु€ आप दिखाई नहीं जाय आ हमारे लोगों को आप दिखाई नहीं दे रहे हमारे लोगों को जी बताएं पुश्पिंदर जी क्या समस्या करना करना पड़ रहा है सर समस्या करना करना पड़ रहा है कि हमने पीटेल लार कोले सर फार्मेशी करी थी इजले साल जी जी तिल LIKE भांगपुर में बोटेएं कि तुम्हारा कोलेज तो बεν है कि अधिक तो वह बात हमने कॉलेज में आके बोली लेकिन अब जो पंद्र अगस्त को आगया था हमारे कोलेज के नाम उसके अंदर भी आगया था कि अधिक अधिक के लिए जो बच्चे हैं आप देखे अगर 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 दवाई की दुकान खोलना चाहते हैं एक तरफ प्रधानमंत्री या केंद्रेश्वासमंत्री बार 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 बोलते हैं कि जैंदिक मेरिशिंस के लिए जो अलग से हम दवाई की दुकान खोलने के लिए बच्चों को या यंग चैप्स को हम प्रेजित कर रहे हैं हर गलियों में उस प्रकार की दुकाने खुल सकते हैं हर डिश्टिक में खुल सकते हैं इस बार भी लोगशवा के बैठक में इस तरह के मुद्दे आये थे जब तक बैजी बहुग है वेँदा संब्रेजित करका हैं फार्मिशिक परने का रहे होई है किए दिप्लोम और यहां स्कते हैं हैं डिप्लोमा किया है अब आप देखे ये बच्चे हैं मद्यंबर की परिबार के बच्चे हैं और अगर इन्हों ने किसी तरह से अपनी अपने परेंट्स की कमाई से किसी तरह जिंदगी किसी तरह से कैसे करके किसी कॉलेज में जहां बैक्ति को सस्ता मिलता है जो आपको जहां सस्ता एजुकेशन और क्वालिटेटीव एजुकेशन मिल जाए आप वहां मूब करिए वहां से आप अपनी डिगरी हासिल कर सकते हैं आप परहाई कर सकते हैं अगर इस बच्चे इन्हें माल लीजिए हर्याना से बाहर के किसी कॉलेज से या हर्याना के किसी अगर को दो कि आपको purchased आप स्वे का किया काम आप काम है अप का काम है सर्टिफिकेशन देना और जब बच्चा एक जब ओप इंडिया या प्रोशेस के ताथ इस बच्चे ने अपना तीन साल का डोसाल का डिप्लोमा किया और सारे प्रकार के लिए हम बच्चों को अगे परा रहे हैं उस प्रकार की चीजों को हम स्केल्ड करते हैं जब कॉलेज इसको से आपने खरा कर रहा है घुर्ट है कि एक और शुड नाथा वार्मिशी में आप जिसका अभी तक भी हमारा लाइसे नहीं दिया गया है और हम जब भी बात करके तो अदलखा जी कि हाँ से फोल आता है कि अब आप अपने वाले से बोलो वह बात करें को जाते हैं को मिटिंग में पर समीटिंग में सब को नहीं आप देख सकते हैं सौरब जी कि इस प्रकार के जो बच्चे हैं कॉलेज और फार्मेस्टी कांसिल के बीच में जूल रहे हैं आखिर इसकी जिम्मेदारी इनको फैसिलिटेट करने की जिम्मेदारी किसकी बनती है हरेना सरकार की या फिर जो हेल्थ डिपार्टमेंट है जिसके पैरोकार या जिस पुझे समझ में बात नहीं हाती कि सारे 400, 300 आप इस तरह की बातें करते हैं, सर्विसेस को इसमें सामिल किया गया है. हजारों बच्चे हरियाना के ये तो थीस पैथिस बच्चे आपको अभी बता रहे थे, ये विचारे. हजारों बच्चे ऐसे हार्याना में जो केवल और केवल इसी सर्टिप्रिकेट से वंचित रहने के कारण ना तो वो फार्मेशिय के किसी कमपणी में नोकरी हासिल कर पा रहे पढ़े फार्सी बेचे तेल आप ये समझ हैं कि यह तो मुहावरा के बना दिया है नों ने हर्याना में पढ़े फार्मसी और बेचे तेल ठीक कह रहे हैं बिल्कुल सही कह रहे हैं अब हालात ऐसे बन रहे हैं सोरभ जी कि इस प्रकार के आप अगर बच्चे हजारों की संख्या में इस तरह के से वो अगर वांडरिंग वो जो अच्छे कॉलेजिज हैं जिन्होंने फ्रास्ट्रक्चर और वर्ल्ड क्लास इंफ्रास्ट्रक्चर में जानता हूं पर्सनली भी बहुत सारी इंस्टिशूशन में मैंने देखा है जाकर वैसे बच्चांगे इंस्टिशन से हैं अरे आप यह सुचे निंग्याज य किया जा रहा है आप सोच नहीं सकते बिल्कुल सही कह रहे हैं कि कितना आप देखें एक अगर प्राइबटेशन आपने किया उनको आपने यह फ्री हैंड दिया कि आप बच्चों के लिए इन्वेस्ट करिए कितना शूज इन्वेस्टमेंट किसी ऐसे बरे गुरूप का उ और यहां के बच्चों को उन्होंने एजूपेशन की दिश्टी से केटर करने की कोशिश की तो क्या उनका अपराद हो गया इस तरह से क्यों नेल डाउन करना चाहते हैं समझ में बात में आते हैं अखिर हर्याना सरकार की आँखें कहां हैं इससे तो आप देखिए अगर ज रेजिजिइडन्ट है, वो बच्चे तो आप हर्याना के बच्चों के साथ उन युवाओं के साथ इस्पितार का अन्याय आखिर क्यों कर रहे हैं क्यों नहीं अगर कोई ऐसी तकनी की दिक्कत है या अगर कोई खामी है तो उन खामी को आपको सामने रखना चाहिए जिससे कि पबलिक अवेर्नेस हूँ जी सोरब जी आप क्या आप अन्म्यूट है आप अन्म्यूट करें आप म्यूट हैं आप अन्म्यूट हैं लोडी तकनी की गड़बड़ी थी शायद कोई भाग है कोई बाग पर आप अन्म्यूट करें अफ्यूट म्यूट हो गये ए अ हां ठीक है जी निशांत हमारे साथ जुड़े हैं निशांत से बात करेंगे निशान सुन पा रहे हैं आप हां जी हां जी सर नमस्कार नमस्कार जी बताएं क्या समस्या है आप सर मिलिंगे आज को इस से डी फार्मा की थी मैंने 2022 में कम्प्लिट होगी थी तो सर जन्वरी फर्वरी में एप्लाए कर दिया था रेजिस्टेशन के लिए सर वो रेजिस्टेशन हो गया था उस टाइम पे बड़ सर लाइसेंस नहीं आ रहा है सर आज आपके चैनल के माध्यम से हमने मैं को बुलाया था सर दो मिनिट बोलने कमो कर दीजिए बैस बिलकुल बिलकुल अभी बात रखी जी सर आठ महीने से चक्कर काट रही है कोलिज गे सर हमारी फैमльी कैसे कर रही है खेतिवाड़ी किया अभी फलर आगी थी बार आगी थी सर उसमें सारे सार्व पापा को लगता था जरिया हमारा बेटा है कुछ करेगा कमाके देगा तो सर अब कुछ भी नहीं रहा है और पापा की भी उमीदे तूटी हैं सर कुछ इतना अच्छी कोई वो है नहीं हमारी कि हमारे पास बैकप है हमारा पैसा है जो हम कर भी सके कुछ सर कुछ ही नहीं है और सर कोलीज में जाते हैं कोलीज वालों को बात करने तक तभी बता नही ये उनकी बाते करने के तरीके हैं, बकायता वीडियो भी हमारे पास, हम आपको वीडियो भी दे देंगो उस चीज की, जो उसने बोला हमें, कि हम वीभू के मर जाएगा तुम्हार साथ, सर बाते करने का नहीं पता, सर जब ये लाइसेंस प्रोवाइड के लिए बोलते हैं, क को भी दीक जूब कर दो कोई युंट करना चाहते ज़ते नथी से और याउने कॉआ रिज़ोटे सना लाइसे डिए निख जल पर लेन सीया तो युलिए लायसने सीफड ह्याओट प्रशमैंस को प्रिशान किया जा रहा है जा रहा है कि फार्मेसिय काउंसिल के माध्यम से औले जिस को भी परेशाण किया जा रहा है सर यह आपकी गलत गलत हुए सर कोलीज को बच्चों को परेशान कर रहें सर को ली कुछ कारवाई नहीं करता मैं बताता हूं सर कॉलिश भी कुछ नहीं करता ऐसा ऐसा नहीं है कि फार्मेसी वाले को परिशान कर रहे हैं को बच्चों को भी कर रहे हैं आठ महीने में बोलते हैं आप तीन दिन बाद आओ एक हपते बाद आओ चार दिन बाद आओ निशान निशान मैं रोकूंगा रोकूंगा एक मिनिट आप यह बताएं कि आपसे तो आपकी फीस ले चुका है कॉलिज अंजी सर आपको आपकी डिगरी दे चुका है कॉलिज अंजी सर कॉलिज को ऐसा क्या फायदा होगा आपको परिशान करने से अपनी कस्चीज घटाने क के लावा और क्या फाइदा होगा उन्हें वह आपको क्यों परिशाद करेंगे तर आपकी बढ़ी है तर एक छोटी सी चीज मेरी भी सुनना हमें डिगरी भी दे दिये ठीक है हमें हमें डिगरी भी मिल गए सर सब कुछ मिल गया हमें ठीक है हमने अड्मिशन लिया था अपने लाइसेंस के लिया था सर को लीट वालों को एट लिस्ट बात तो करनी चाहिए इसी खॉरवyas एसमय सोलूचन नहीं निकलेगा सब्सor महरी टवी हमारी online चाने बाना हुआ-द् Geme निशान जी आप से एक सवाल है देखिए जब आपको फार्मेशी के सब्जेक्ट में आप चाहे डिप्लोमा या विल फार्म या एम फार्म जो भी आप करने जाते हैं तो उस पॉलेज की वेबसाइट पर और दूसरा जो आपने फार्मेशी कॉंसिल आफ इंडिया का नाम सु कि क्या आपका कॉलेज पीशी आई से एप्रूब्ड है और अगर अगर तो नंबर ऑप सीट्स कितने उनको दिए गए हैं डिप्लोमा के लिए कितने वी फार्म के लिए सब्जक्ट बहुत साब सब्सब्दों में पीशी आई की वेबसाइट पर उन सारे कॉलेजिस के नाम उस पर inlisted होते हैं और डिश्पले किये हुए होते हैं आप उसको देख सकते हैं अगर सर्व सोड़ी सार एक मिनट एक मिनट एक मिनट सर्व पोरीशी में आपकी जानकारी समरीट करघू उसके बाद भी आपके सवाद भी दोना आप पहले सुन लीजे मिरी बात साइब आप प्रंग में इंग जो सुर्थ आपक सबाब ना आपको को बन आप को अगर आपको 170 ए आपक生 diz ऐ क्या आपने फार्मेसी कॉंसिल आप इंडिया की वेब साइट पर जाकर लिस्ट में आपने अपने कॉलेज का नाम ढूंडा आप अभी प्रोग्राम समाप होते ही आप उसको एक बार देखिए और तब आपको पता चलेगा कि क्या आपका कॉलेज वाकई ब्लैक लिस्टेड ह हर्याना फार्मेसी कॉंसिल कौन होता है किसी को किसी को ब्लैक लिस्टेड करने वाला जब इनके पास यह अथन्टिकेशन नहीं है कि किसी कॉलेज को वह ऑथन्टिकेट कर सके इस मुद्धे पर PCI PCI का यह अधिकार छितर होता है और PCI किसी फी कॉलेज को आल अबर इंडि तो जूद बोल रही है आपको खंट्यूज कर रही है दूसरी बात है जो आपने कहा कि कॉलेज वाले आपको परेशान करते हैं यह आपके परेशानी को मैं समझ सकता हूँ आप यंग आपी हैं आज आप आठ मेहने से बिरुज़गार हैं अभी तक आप अपना रुज़गार या तो स्थापित कर रही होते या कहीं कहीं किसी कंपनी में आप अपनी नोकरी हासिल कर लिए होते अगर उस लैसेंस आप ले लिए तो बिलकुल आपके दर्द को मैं अच्छी तरह समझ सकता हूं हमारे भी बच्चे हैं मैं इस बात को अच्छी तरह समझ रहा हूं सवाल यह कि जो कॉलेजेज का नाम आप ले रहे या और भी जो कॉलेजेजें मैं आपको कूलेज के साथ यह बाता कह सकता हूं इतने बड़ी बड़ी इनवर्सीटी सारी आना में हैं और उन्हाने एक बार नहीं साइध आपके कॉलेज ने आपको ठीक से इनफॉर्म नहीं किया एक एक डिटेल की अर्याना फार्मिसी कॉंसिल मांगती है और उन कॉलेज़ ने उन युनिवर्सिटीज ने एक बार नहीं सौरग जी ये शौकिंग इनफार्मिसिन में आपको बता रहा हूं एक बार नहीं एक दर्जन बार उन्होंने इमेल के माध्यम से डीन ने सारी इनफ सोचते हैं अप्टरी साव ये केवल लिंग्याज कॉलेज का मामला नहीं है यूनिवस्टी का मसला नहीं है पूरे हरयाना के जितने फार्मेसी के कॉलेज़ हैं वो सब परेशानी में हैं उन्हें ट्व निव लो नहीं सकते दिक्कत यह हो लगाता प्ति अर्सक्षां को उसमें इस्टिटी ऐसे बन रही है कि जो बरे इंस्टिटूशन से लिए जी जी दीएस मिश्राजी मिश्राजी आप सुन पा रहे हैं हमें दीएस मिश्राजी मिश्राजी सुन पा रहे हैं हमें नहीं सुन पा रहे हैं मैं एक बहुत इंपॉर्टन इनफॉर्मिशन दे रहा हूं और साइड जो बच्चा था उप्रसांत नाम था उनका साइड जो बच्चा अब मैं अगर अगर निसान सुन रहे हैं और जुरे हुए हूं तो मैं उनकी जानकारे के लिए बता दूं कि आप पीशी आई के साइट पर जाईए और आपको इनफॉर्मिशन दे रहा हूं कि उनका फाइल नंबर 461 है सिरियल नंबर 206 है लिंगायक उनिवर्सिटी का और डी फार्म लिंगायस को एक्स्टेंडड एप्रूवल अप टू दो हजार तेइस चोविस है एकेड़िक सेशन फॉर सिक्स्टी एडमिशन शाट बच्चों की एडमिशन लेने के लिए वो अधिकित किया गया है PCI की औ मैं आपको अधिकित इंफॉर्मेशन अभी ततकाल अभी उसकी साइट से लेकर आपको मैं दे रहा हूं तो इसलिए बच्चों को आपने जानकारी ज़रोग दूस्त करने चाहिए चौदरी साब एक और छोती से सूचना हम आपसे चाहते हैं जानकारी आपसे चाहते हैं कि यह जो परिक्षा होती है यह जो यूनिवस्टी यह जो परिक्षा होती है बी फार्मा एंफार्मा या डी फार्मा की यह परिक्षाएं आयोजित कौन यूनिवस्टी करती है या उ अप्रूबल उसको देती है PCI तो उनको पूरा एक सिट प्रॉसेस देती है UGC के एकॉर्डिंग पूरा का पूरा और उस सारे कोर्सेस ऑफिस्टर्डी के अनुसार सेमस्टर हर चीज का पूरा एक सिड्यूल उनको दिया जाता है कॉलेज को और फिर वो दिंग उनिवर्सिटी वो कॉलेज अपने हिसाब से उसको पूरा का पूरा एक तरह से फ्रेम करके अपने courses को frame करके और उसके according ही सारे के सारे exams conduct कराती है उस university का काम है exam conduct कराना दूसरा नहीं अगर जो colleges हैं ये तो university हो गई लेकिन जो colleges हैं और उनमें बहुत सारे सरकारी colleges भी होंगे तो उनका जो exam है वो कौन conduct करता है अगर सरकारी college है तो सरकारी college किसी न किसी university से संबद है तो university के process के तहत उनके exams conduct किये जाते हैं और अगर वो dimmed college है तो उस dimmed college को खुद को अपना अधिकार है कि वो PCI के approval के अनुसार और उसके दिये हुए नियम और सर्तों के अधार पर उन exam को conduct करे और उसके पूरी देखे हर semester की सारी जानकार उन colleges को PCI को देना पड़ता है रेगलर में में देना पड़ता है जैसे आप return file करते हैं उसी तरह से सारी जानकारी देनी पड़ती है इधर से उधर नहीं कर सकते हां मैं यह मानता हूं कि कुछ colleges ऐसे हैं जो गरबर करते हैं जैसे मैंने आपको बताया कि जैसे लिंगायक यह गैर कानूनी है और अगर इस तरह की जानकारी मिलती है मान लीजिए हर्याना फार्मेशी कॉंसिल को इस प्रकार की जानकारी मिलती है क्योंकि वह उनसे पूरी लिस्ट मांगते हैं से संवाइज लिस्ट मांगते हैं और colleges और university उनको पूरा authenticate करके अपने लेटर पैट पूरा उनकी दीन की से उस सारे बच्चों के नाम, father's name, role number, उनके marks सारी जानकारी हर्यना फार्मेशी कॉंसिल को दी जाती है उसके अलावे अगर कोई बच्चे उनके पहुंचते हैं 60 के अलावा या जितने उनको approval 6 की दी गई है उसके अलावा तो वो सही बात है उतो पकर कर रहे हैं इस से हरेना सरकार की चवी कितनी खराब हो रही है आप युवाओं को सो रोजगार के लिए रोजगार के लिए एक तरब आप कहते हैं कि graduation हासिल करने वाले बच्चों को जैसे graduation के मुहने पर पहुंचे उनका result आना होगा उसी समय उनके घर हम उनके doorstep पर हम passport पह चाहते हैं आप लैसेंस बच्चे को नहीं िजय सकते हो चोँ नहीं क्या कारन है यहां की काम चैर्फ को श向की कालिशन को आप शुदहार alcohol करें जैसे वह बच्चे अभी रो रहे थे पर बावबों को रहे थे कुंशी है under the assistant है एक में किसान हम समस्पाइए किसान के क्या यह समझता है कि मेरा बच्चा कर लेगा तो कहीं न कहीं लग जाएगा फिर दो पेसे अच्छे कमाएगा हमारी जिंदगी सुधर जाएगी अब आप समझिए इनके इनके लाइप में हुआ इसका रिजर्ट क्या जा रहा है क्या इसके लिए हरेनर सरकार को नहीं सुचना चाहिए क्या हरेनर सरकार को इसके लिए संबिदन सील नहीं होना चाहिए क्या उनको इस तरह की विशय को गंभीरता से नहीं लेना चाहिए क्या कभी में मिरे मन में यह सवाल उठता है कि क्या कर हलकि इतनी सारी संकार की विगप्तियां की और से जारी होती है और कंसर्ण डिस्टिक्स की और से भी जारी होती है पंचकुला से भी जारी होती है मैंने आज तक नहीं देखा कभी कि हैर्थ विभाग का मंत्री PCI को लेकर कभी PCI के चेर्मेन वाइस चेर्मेन ऑwn उसके मेंबर के साथ या इसके जो सेकरेटरी वहां है उसके साथ बैठ करके कभी इसके कंडक्ट को लेकर चर्चा की हो मैंने आज तब कभी नहीं देखा नहीं सुना हो सबता है किया हो कभी तो वो चीजह जानकारी में नहीं आई हो हमारी लेकिन मैंने अब तक नहीं देखा किविन में बहुत प्रोजरी मोनीटर कर रहा हूँ इससंता के कारिसेली को इसके परफॉर्मम्लस को ले करके बहुत सारी बात हैं इसके बारे में यह हकी कत है जो बच्चे कह रहे हैं बच्चे बहुत हैं अंकूर आप अन्म्यूट करें अपने माई कौन करें अंकूर सुन पारे हमें कि संदीप हमारे साथ हैं संदीप सुन पारे हमें अब माई करिए संदीप माई कि अन्म्यूट करिए माई करिए माइक आपका म्यूट है बंद है माई कि संदीप आप अपना माई कि आप देखिए सिंगनल आपको दिख रहा होगा माई का कि आप माई कि नमस्कार जी संदीप बताइए कि संदीप ने लास्ट है फर्मसी की है डी फार्मा पंडित एलार कॉलिज कबूल पूर बांगर फरिदावाद से जी जिसके बाद मैंने तीन महीने की ट्रेनिंग बीकर होस्पिटल में की है सर और दिसंबर में कि अपना रेष्ट्रूशन का पता नहीं लग रहा है तो क्या कहते हैं क्या कहते हैं क्या कि वाले क्या पॉलिज वाले क्या कि कि आपने जो जमा कराए आ जाएगा लेगा लेगन एचस्पीसी वालों ने ये पहले तो ये कह दिया था जो बच्चे और गए थे कह रहे हैं कि आपके कॉलेज का नाम नहीं आ रहा है तो उसके रिगार्ड है अपने कॉलेज में गया थे तो हमारे चेर ने सर ने हमें का एक कि नहीं जा और अब नाम आ भी जा लेगन दुमारा हमारे साथ के कुछ बच्चे जाएथे उसके बावजू करके कॉलेज में कोई कम्प्लेंट्स आई हुए है उसके पहले इंस्पेक्शन होगी उसके बाद आपकी फाइले जबाओगी अब नई फाइले नहीं रही रहे ह सब्सक्राइब करेंगे उसके बात करेंगे जी अंकुल जी सुन पा रहे हैं आप हमें सर आपके माध्यम साम सरकार को भी यह कहना चाहते हैं चैस की को भी कहना चाहते हैं जल से जहारा प्रिस्ट्वेशन देजा जाए ताज यहां किसी काम कर सकें जी शोजब देखें मैं यह कहता हूंग अगर अगर आपको इसकी जानकारी मिलती है या फिर नंबर ऑप सीट्स जितना अप्रूब्ड उनको दिया गया उससे कहीं अधिक सीट्स पे उन्होंने एडिमिशन ले लिए तो इसके बारे में आपने क्या कारवाई की क्या आपने हरियन सरकार को या कंसरंड कॉंसिल को या PCI को आपने इसके बारे में पत्रा चार किया मेरा एक सवाल है दूसरा सवाल ये है कि अगर आपको लगा कि उस कॉले वो सब कॉलेजे नियम और सर्तों का पालन नहीं कर रहे हैं और आपने ब्लेक लिस्टेट किया हुआ है तो क्या आपने पब्लिक एवेर्नेस की दिष्टी से केंसंकार भी राजिसंकार भी सभी इस बात पर जूर दे है कि पब्लिक अवेर्नेस की दिष्टी से अगर कोई संस्था इस प्रकार का गलत काम करती है तो उसके पास पूरा अधिकार है उस कॉलेज को ब्लेक लिस्टेट करने के बारे में आप अख़वार में विग्यापन क्यों नहीं देते हैं क्यों ये बच्चे परिशान हो रह दो साल अपने और अपना पैसा की बरबाद करते हैं अपने जीवन का जो एहम समय है वो बरबाद करके यह आ रहे हैं इस तरह से विधित करके आदे हैं आज ये राज बताईए आप सर नमस्कार सर मैं इतना कहना चाहरा हूं जितने भी कॉलेजिस से हम लोगों ने देखा है जो भी हमारी बाते हुई तो उसमें सर ये कहते हैं कि अगर आपका डॉमिसाइल जहां से है आपको रिजिस्टेशन कराना डॉमिसाइल से बहुत एजी है और डॉमिसाइल से अगर आपने जवाब लगता है आप वहाँ पर इजी ली उसको ट्रांसफर कर सकते हैं इसमें दिक्कत ये है कि जैसे अगर हर्याना स्टेट के बच्चे हैं और उन्होंने पंजाब से या मध्यपरदेश से या फिर दिल्ली से या दूसरे अन्ने किसी राजियों से जाकर उन्होंने फार्मिसी से संबंधित कॉर्सेस कर लिए अब उनको क्योंकि वो रेजिडे बताती है आपने बाहर से किया है उनको यह चूपते ही चाहिए उसकी जाझ रहने की है नहीं की दूसरा जो domicile की इन्होंने बात कही है थोड़ा साइट इनको ये थोड़ा साइट explain नहीं कर पाएं मैं आपको बताओं कि domicile का issue ये है कि अगर वो बच्चा यहां का है तो उनका अधिकार यहां बनता है दूसरा अगर किसी दूसरे state से हैं जैसे किसी दूसरे state का बच्चा अगर हर्याना के किसी college से आके उसने pharmacy के courses की ये degree हासिल की तो उनको फिर noc लेने की जवरत परती है वो noc उनको उसमें उनके domicile की आवर्सक्ता परती है कि जब तक वो यहां से noc नहीं लेंगे तो दूसरे जो concern उनकी pharmacy council उस state की pharmacy council है वो उसको license नहीं देंगे आकिकत में ब यूजी सी ने डाला हुएगी college अगर आप एक university से आपने कोई काम कोई आपने degree हासिल की है और दूसरी state के किसी university में आप जा रहे हैं तो आपको एक तरह से migration certificate की आवस्टक्ता परती है जिए प्रकार की तो provisions हैं आप एक तरफ यह तो कहते हैं कि federal structure है हमारा जब federal structure है तो कर रहे हैं आप लेकिन आप फिर तब भी migration आपने बच्चों को इस तरह से सरकों के पर खाक चानने के लिए मजबूर करने के लिए इस प्रकार की प्रोविजन साब बना रखे हैं नियू इस प्रकार की सुविदाएं क्यों नहीं दिगारी क्यों इस प्रकार के पुढ़ान के लिए अपने जिन्दगी को स्थापित करने के लिए अभी छे महिने पहले आट महिने पहले ये चर्चा चल दाई थी पूरे प्रदेश में है कि अगर आपको लाइसेंस लेना है तो एक लाख रुपया आपको खर्च करना पड़ेगा और बच्चे ने अगर एक लाख रुपया खर्च किया तो उसको तुरंट सिगनेचर होके उसका रेजिस्ट्रेशन मिल जाता था ऐसे आरोप लगे बहुत सारे लोगों ने इस तरह के आरोप लगाए मैं मैं मेरा तो सवाल बहुत जेनूइन है जो बच्चे कह रहे हैं जो परेशानी अपने बच्चे अब्यक्ट कर रहे हैं उसको ले करके मैं कहता हूं कि सरकार संभी दन सिल्ट क्यों नहीं होती है क्यों नहीं सक्री हो रही है क्यों नहीं फार्मेशी कॉंसिल की जो कारिसेली है उसमें सुधार लाने की बात की जा रही है क्यों नहीं हेल्थ मिनिस्टर इसको लेकर के सक्री हो रहे हैं गंभीर क्यों नहीं होते हैं मामला उठता है मामला फाइल जाती है तो दिखे जब जब आप अच्छा नहीं है लोगों को सही सर्विस नहीं मिलेगी समय पर सर्विस नहीं अधिकार है आप यह उसका आधिकार नहीं कर सकते इस मामले को लेकर है कोट में भी कई मुद्डे बढ़ने यह वहां से आदेश आया हूं उसके बाद पर आनन फानन में जो बात होती है कि अब हमारी तड़कार उनिवस्टी से है हमारे पास जो डिगरी है करने पहरा चिया जारा पहले यह बोल जाएगा है तो महारा जो पीचाए के अपरूब लिस्ट है उसमें नाम रहे पन्तरह चाएं पो दबारा लिस्टा को भीजो अपने उचको वेजो करते हो तो को जो गंडे ना आ आप जो ऑन आ बच्चों को दुखिया जा रहा है नहीं है तुमारे क्या मिलता है तुमारे मिलता तुमारे यह नहीं अब भाव को फरीदवाद में इतने कॉलेज हैं, आज से पहले उनके बच्चे को लाइसे नहीं मिलें तो फिर हमें भी दो, नहीं तो फिर आगे अगे अधिमिशन हो रहे हैं, उनका फूच्छी भी तो खराब कर रहे हैं, आपके आने से कुछ नहीं हो गया, आगे जो बच् में पीचाई की वेबसाइट पर लेखवा, उनकी ब्लैक लिस्टेड है, और जहां पर ऑनलाइन हमां हर्याना में फार्मेसी में रिस्टेशन करते हैं, आप लोग भी तो ब्लैक लिस्टेड है, तब तो हम मान सकते हैं इस चीज़ों, बच्चों को धमकाया जा रहा है, आठ-ाठ महीने बाद मंतरी, MLA, MP, सब से बात कर ली, हो जाएगा, जी हो जाएगा, नास्ट मुमेंट पर होता नहीं है, आठ महीने देगी गोली मिल जा रही है, ऐसा भी क्या डोकुमेंट हो गया, हर्याना से सारे डोकुमेंट है मेरे, 10, 12, सब कुछ डॉमिसायल, एक भी सब्सक्राइब कि आपके कागस पर वजन रखा है तो लाइसेंस मिलेगा आपके कागस पर वजन नहीं रखा है तो लाइसेंस नहीं मिलेगा कागस पर वजन रख देते हैं कि थोड़वा देते हैं इसको जो ह्याना पार में ती है इसी को देदेते हैं चड़ा वार अपने तीन साल हो चुके हैं सर लास्ट यर दो हजार इक्टिस में अपने एक्जाम दिये थे वी सिकित भाई से चल रहा एक साल तो ट्रेनिंग करें हो सब्सक्राइब तो पहले अपना हर्याना टेक्मिकल बोर्ट से उसको ब्लैक लिस्ट रवा उसकी उसमें सारा कॉलिज बिलकुल अप्रूवड है उसमें कंडेक्ट लिख हुआ यार कॉलिज है वी अप्रूवड तो कंडेक्ट् और अप्रूवल 2023-2024 जब 2023-2024 का तो मतला हमारे बैसका भी हमारे डोकुमेंट है कॉल दिया है हमें लेटर वहां जाते हैं तो यह बोल देती माडम चेर्मेंजी से मिल लो चेर्मेंजी कह देते हैं आप अपने उसमें मिल लो डारेक्टर को भेजो प्रिंसिपल को भेजो हम पर शाहे को साथजी के पास जाते हैं बुए सबीसा थेते हैं आप नंगर भाईचैत कि से इसरा उनष्टाskें traff वो notions कर आए भी सबमेंजी कि जिए हो भीस कि हमें अपनी झारेंजार मेंजा थर चाहानों पका है लेवल पर किस तर पर परिशान किया जाएं आप पटास बच्चें पतास में से चालिश केच्व कर दोगे एक करोगे उसका नाम है ता फ्रंट स्टीट पर अब आप देखें यह सरकारी कॉलेज से प्रकार के बात कर रहे थे तो इसी से उस प्रकार के पर्शप्शन बनते हैं पिर सरकार कहती है कि हम पर अनरगल आरूप लगाया जा रहा है आखिर आरूप आप पर क्यों नहीं लगाए जा झब आप जब उसuti प्रकार के आप दिखा रहे हैं लोग जो बच्चे हैं सरकारी संस्थानों से एप्रूब कॉलेजर से भी दीडीडी हासिल करके और तब चक्र काट रहे हैं आपके दूसरी सबसे बड़ी कमी यह है कि एक तो इस इसको राइट टू सर्विस एक्ट में शामिल नहीं किया गया है जो कि करना बहुत जरूरी है दूसरी बात यह है कि इस फार्वेशी काउंसिल को जन्ता के सरकार के या फिर जो एकाउंटेबिलिटी इसकी है वो फिक्स नहीं की गई है क्योंकि मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूं कि जितने कॉलेजिज हैं जिस का नाम ये लिया आप बताईए किसी प्रिंसपल को क्या इतनी फूर्शत है वो क्यों किसी एक पर्संट टू परसंट किसी एक बच्चे के केस को ले करके वो पैर्वि करने के लिए हाँ फार्मेसी काउंसि नहीं हो रहे हैं तो अब आप यह देखिए कि आखिर आप से अगर काम होता है पत्राचार से आपके पास डॉक्मेंट दे दिए आप यह बताइए जब हरेना सरकार यह कहती है राश्टी लेवल पर पिछले नौ बर्सों में मैं कई ऐसे अवाड का नाम ले सकता हूं जो की ड प्रकार का दावा ठोकते हैं और चंडिकर में जिसका मुक्षाले है हरेना फार्मेशी कॉंसिल आज तक आप उसका डिजिटला हिसन नहीं कर सकी आप आज तक आप उसके सिस्टम को ऑनलाइन क्या करते हैं ऑनलाइन के नाम पर क्या किया है इनोंने वेब साइट पर आप फिजिकली वहां जाईए उसके काउंटर पर और एक तो आफिस इनका इतना और बेभारी जगह पर जिस तरी किसे सीरिया ऐसे बच्चे ऐसे खरे रहते हैं घंटों लाइन में लगा करके वहां समय फिक्स है वो टाइम अगर घरी की सुईयां बारब पहुंच गई तो बार बच्चे को फाइल हैं वापस कर देते हैं बच्चा फिर सारे मेहनत पर पानी फिर गया वापस आ गया दोबारा फिर एक मेने बाद वापस फिर जाता है फिर बच्चा जाता है इस तरह से बच्चे को वांडरिंग करा जाता है फिजिकल वेरिफिकेशन आपने करा लिया उ चौदरी साथ एक SOP बनना चाहिए है कि यह यह चीज़ने चाहिए है एक बार में चेक्लिस्त आ जाए यह चीज़ने चाहिए है अगर आपको उसमें कोई कभी लग रहे है यह आप मुकद्वा जर्च करा दीजिये ना आपको फरजी लग रहा है कि यह चातर फरजी आप में मिलेगा कि कोई भी टूल इसका ठीक से काम नहीं करता है दूसरा जो नहीं उस पर डाल रखा है फार्मेसी कॉमसिल के उसने एनक्सर दिये हुए हैं लेकिन उस एनक्सर से काम नहीं चलता वो तो घोचित अनक्सर है लेकिन जब आप फिजिकल वेरिपिकेशन के लिए ज जाते हैं वहाँ चकर काटेंञे हrie वापस आते हैं मैं कहता हूं कि इस प्रकार के फीजिकल विरिफिकेशन की या इस प्रकार को आवर्षक टाक्ता क्या है आप आगर आपने फोर्कास्ट आपने डाल दिया हुआ है थो उसके बाद आप कुरे पास उना होने online apply कर दिया आप उसको access करेंगे पुरा analyze करके आप उसको electronically आप क्यों नहीं response करते हैं candidate को कि आपके document में आपके application में यह यह कमिया है लिहाजा आप इन कमियों को इतने तारिक तक दुबारा आप पूरी करिए इस तरह की चीज़ा एक भी बच्चे को हर्याना pharmacy council से कोई response नहीं आता है उनको response उसी दिन आता है जिस दिन की या तो वहां जाते हैं तो उनको जिरक कर बता दिया जाता है मेरे पास टाइम झाले बताने के लिए कहां से हमाश। आभि नहीं गषे जाओ आप निकल कुणो इसके बाद कोई बात नहीं बताते है जिस दिन सभाग इस испशे किसी कारण sabem किसी तरह कार्ण कर जाहिए, जैसे भी जीस तरीक से हो चाहाए अंफैर मींस हो या पॉजिटिव मींस वो किसी तरीके से उसको अगर जब लैसन्स उसका wspól हो जाता है तो लैसन्स उस बच्चे के घर बायपोश्ट जब आजाता है तब जाके बच्चे को वो response मिलता है। इसके अलावा हर्याना फार्मिशी कॉंसिल किसी के परती इस धर्ती पर किसी संस्था के परती उत्तरदाई नहीं है। सोरा बारद्वाजी मैं आपको ये बातें बता रहा हूं ये कितना दुखदाई पार्ट है हर्याना की धर्ती पर administrative कितना lacking है और इससे हर्याना सरकार क्यों नहीं समझ रही मुख्यमंत्री जी क्यों नहीं ये बात समझ रहे हैं कि आखिर ये युवाओं का मुद्दा है रोज सवाघ्यार की उस जगह से क्यों इसी सीटी पैदा हुए क्यों इस सरकार समझ रहोती है आखिर आपकी चबी का मैं सवाल उखता है आपकी कारिसहली पर फोर समी कानुन नहीं पता है उन्होंने डिग्री कर ली उन्होंने परहाई अपनी पूरी कर ली अपना उसमें उनकी अपनी एक सीमा है हर बच्चे की अपनी एक सीमा है जानकारी की उनको नहीं पता है तो क्या सरकार की जिम्मेदारी नहीं बनती है कि उसको ठीट जंग से करें वहां की कारिसेली में सुधार लाया जाए इन बच्चों को उनके घर तक आप वो सुधा पहुंचाएं जब उसका यह अधिकार है डिगरी हासिल करने के बाद फिर आप इस प्रकार से उसको बंचित किये हुए हैं और इतने इतने आरों कितने प्रकार के आरों भरेना फ क्या हुआ है कैसे गिरवदार हुए है कैसे साइकोर्ट में चल रहे हैं पैंडिंग है मामला दर्ज है करप्शन का उसके बावजूद वो फिर दुवारा जीत करा जाते हैं फिर दुवारा कुर्स्री पर बैठे हुए हैं और इस प्रकार के बच्चों के भागी को सीधा ए में पैठ कर अपने हाथ में पावर ले कर तिसपावर से जो वोटिंग का सिस्टम भी इतना खराब है इतना यह जो फार्मस्य काउंसेर के जो چुमा होते हैं यह इस चुमावें भी तनी गर्वड़ियों के आरोप ये तने अरोप लगते हैं और इसका सिस्टम हिपॉल्टी इसका सिस्टम फॉल्टी है जो मेंबर्स के चुनाव होते हैं यह इतना फॉल्टी सिस्टम है कि क्योंकि जो फार्मासिस्टर होते हैं जिनको लाइसेंस इसू किया जाता है वही इसमें वोट डाल सकते हैं इनके लिए अब आप समझे उनको बाइएंड या फिर वैसे उनको नहीं दिया जाता है उनके घर जबकि नियम यह है कि उनके घर उनके वोटर से संबंदिद आप समझे आज की तारिक में देश में वर्तमान जो सरकार है केंद्र की वो कहती है कि हम चुनाव किस से कराएंगे एवियम से कराएंगे वो सबसे फूल प्रूफ सिस्टम है सबसे फूल प्रूफ सिस्टम है अब आप समझे हर्याना फार्मेशी कॉंसिल का जिस हराजी को बारंबार डिजिटलाइसन ऑनलाइन और इस तरह के चीजों से इंटरनेट सिस्टम को ज़्धा-ज़्यदा उपयोग करने के लिए इफाइलिंग करने के लिए बारम बार राश्टिय अवार्डू मिले हैं उनको हरना फार्मशिसी का चुनाव कैसे होता है ब्यृत पेपर से बताईए इस परकार की संस्था का राजिस्थरी संस्था का बैपर से चुनाव होता है क्या आज की तारीक में भारत मे ये ये ऐस्विकारी है होना भी चाहिए क्या ऐसडे जिसकी केहल्स वह कार जंबार कहती है draw मपह्क dai आव तो उस पर आरोप लगाते हैं कि वस्त है और यह भ्रस्टाचार कि प्रत्शन करना चाहते हैं लूट पर लूट कर फिर सप्ता में आना चाहते हैं फार्मेश्टी काउंसिल को क्या मजबूरी है कि आप बेलेट पेपर से चुनाओ कराते हो आखिर क्यों कराते हैं और वह भी यह नहीं कि उसके लिए बूट फिक्स है कोई बूट नहीं बनता क्या है सिस्टम है वहां जो लोग ब बूलाकर अपने घर में अपने नाम का मोहर उसके टिक कराके और फिर अपने से खुदी उसको बंडल बना कर और फार्मेश्टी को भेज देते हैं जो उसके एलक्सन इंचार्ज होते हैं आप समझे हरेन सरकार क्या कर रही है हेल्थ विभाग क्या कर रहा है जो वहां एरिस सिस्टम है इसके लिए कौन जिम्म्यदार है दस साल, नो साल पहले चलिए पूरवरती सरकार थी आप उस पर आरूप लगा सकते हैं उन्हों ने इस सिस्टम को फॉाल्टी बनाया मगर नो साल क्या 9 दिन है, नो दिन में आप इस संस्था को नहीं सुदार सकते हैं आप बेल करेंग जो अन्याय होता रहा है लोगों के साथ उस अन्याय को आ न्याय में त्बदिल करेंगे आप सारी वेवस्था में दरार करेंगे पूरा परिवर्तन करेंगे आपने अपके बिद। से चुनाव आपके पन्चायत का चुनाव चनाव परामिर स्थानी हो या पर सहरी स्थानी के निकाय हो आप कर आते हो और ब refresh निरा लोग इसमें गोडर डैHelp यह दीप्लोब आनने के लिए जो रेजिस्ट रोओ सब्सस्चीन तो आप उतने परहे लिखे लोगों के लिए समाज के लिए जो चुनाव होता है उनके जो चेर्मेन बनेंगे वाइस चेर्मेन बनेंगे मेंबर बनेंगे उनका चुनाव आप बैलेग पेपर से कराते हो और अगर बैलेग पेपर से भी आप कराते हो तो उस बैलेग पेपर को आप कैसे सुन यह मुझे लगता है पता नहीं सरकार को अपनी छबी की भी चिंता है या नहीं है देखें अगर आप देखेंगे पूरे पिछले दो तीन माह से मैं यह देख रहा हूं अच्छी बात है अच्छी कोशिश है कि कम से कम मुख्यमंत्री अलग अलग योजनाओं के जो लाभारती हैं सौरब जी जो लाभारती हैं उन लाभारतियों से आप बात कर रहे हो उनके आनुवब आप जानने की कोशिश कर रहे हो समझने की उनकी मुख्यमंत्री को इसी तरह से बात करनी चाहिए मैं यह कहता हूं कि जितने रजिस्टर फार्मासिस्ट हैं या फिर जो बच्चे यंग आ रहे हैं रजिस्टर हर्मासिस्ट को जिनके जिनको जंग लग चुके हैं वो तो उस पॉल्टि सिस्टम के पार्ट हैं सवरभार्द्वा जी लेकिन जो यंग बच्चे हैं जो अपने भविश्य को बनाने के लिए संगर्श कर रहे हैं आज सरकों पर उन बच्चों से आप बात करिए मुख्यमंत् करें जी तो समझ में बात आएगी कि ये बच्चे क्या चाहते हैं और क्या आपको करना चाहिए था जौरान के एक साल दो साल-टीन-साब-चार साल कब तक ये बच्चे इंतजार करेंगे इसमें सुधार होने का अखिर इस बच्चे के साथ इन बच्चों के साथ अन्याय हो रहा है आप संस्थान को छोड़िए जो सिक्सन संस्थान है वह अपना रास्ता बदल लेंगे मैं मैं आपको उधारन दूसरों जी कि बहुत सारे कैसे हैं जो मार्केट के ट्रेंड को देख करके सरकारी तंत्र के कंड़क्ट को देख करके वह अपने यहां कोर्स सुरू करते हैं या फिर कोर्स बंद कर देते हैं क्यों उन्हें पता है वह कमाने के लिए आए हैं अगर जहां उनको लगता है कि कमाई में यह सरकारी तंत्र का भषर करेंगे तो मैं आपके इसका जीकर करूंगा लेकिन आंप मैं क्या BACK क्अरों कि साथ इस बिचार कर रहे हैं कि हम इस ब्रांच इसको बंद कर क्योंकि बच्क लाप sport कर दें आप देंसे बहुत सारी बच्छे जो ही आपके साथ जुरे दरजनों, उन सारे बच्चों ने किसको दोशी ठाराया, college को, institution को, जब कि institutions की ये responsibility नहीं है, ये उनका fault नहीं है, ये हरेना pharmacy council की जिम्मेदारी है, और उससे उपर हरेना सर्कार की, health विभाग की, स्वास्ट मंत्री की, या health secretary की, या health जो director है, उनका, जो director इसके लिए इंचार्ज होंगे pharmacy council के, उनको देखना चाहिए था, या फिर ACS, एरिस्टल चिप security level के जो अधिकारी है, उनका काम है, या फिर उससे बरकर के मैं आप बातें ये कह रहा हूं, कि जो मुख्यमंत्री के, जो principal secretary's हैं, अलग-अलग, उन principal secretary's को भी अलग-अलग department दिया गया है, उनकी फाइलों को देखने के लिए, उसको monitor करने के लिए, तो मुख्यमंत्री जी के पास बैठे वे जो सारे senior I.S. officers हैं, जिस I.S. officers के पास PCI का charge है, वो इस पर नजर नहीं कराते हैं, क्या उनकी ये जिम्मेदारी नहीं बनती है, उनको नहीं देखना चाहिए कि इस तरह की सितिक्यों पैदा हो रही है, क्या वाकई इस से related जो beneficiaries हैं आप लावारती ही मान लीजिए, मत मानिये आप युवा उसको वैसे रोजगार पैदा करने वाले या रोजगार लेने वाले उस तरह की लोगों को, आप लावारती ही मान करके ही, कम से कम वोट की खाते ही, आप कम से कम उसकी कठनाईयों को दूर करने के तो कोशिस करिए, इतनी इतनी जी जी चोदरी साथ ये बहुत लंबी कथा है क्योंकि ये भृष्टाचार की कहानी है इसलिए बहुत लंबी कहानी है और लगबग एक घंचे से हम लोग इस सब पर चर्चा कर रहे हैं और मुंथन में निकल कर आया है कि ये जो फार्मेसी काउंसिल और हर्याना क को और यूनिवर्स्टियों को भी अस्विधा का सामना थरना पड़ रहा है ऐसे में सरकार को इसमें दखल देना चाहिए और इन छात्रों के हितों में सरकार को कुछ कड़े कदम उठारे चाहिए ऐसा हम मानते हैं जोड़ेंगे फरीदबाद आपको फिर ऐसी ही और चर्च आपको ऑजांगे था आफ इसे लोग्याओ कर दो डड़ेंर का सामना गाहिए या हैं झातारे भाक्यून के प्ल Googैर या झाल ही अस्विधा जोड़ेंगा टॉरें आपको आ थे फिन फिल्टरों आपको फिए बश्म ख्रीद साविधाून के जोशिश ठाम myself acces जासाइबार